वेल्कम टू न्यू एपिसोड ओफ सिंग आड़ो जॉन दोस्तो हम अक्सर बात करते हैं कि एलेक्ट्रिक वेहिकल की प्रमोशन के लिए अडॉप्शन के लिए जितना ज्यादा चार्जिक इंफ्रा रहेगा वो अच्छा रहेगा इसमें कोई शक नहीं है आज हम बात करेंगे टाइप ओफ चार्जिर्स उसके लावा एक अपडेट भी जुड़ा है चार्जर से टाटा उस पर भी बात करेंगे और साथ में एक चो में डिसी फास चार्जर रहते हैं दो टाइप की रहते हैं CSS एन चाड डेमो इन में कह डिफरेंस है जो कि 15 से 50 किलो वाट के रहते हैं, गलोबली आज की डेट में 500 किलो वाट जासे टेसला 500 किलो वाट इस्तमाल कर रहा है, कुछ और इरोपिन कंपनीज सारे 300 किलो वाट तक के चार्जर को इस्तमाल कर रही है, लेकिन भारत में अभी मैक्सिम पावर का 50 किलो वाट, 50 किलो वाट का जो चार्जर जो डिसी फास चार्जर है, वो ही अवेलेबल है, ज्यादा नहीं है सेटप इस पर क्योंकि इसकी कोस्टिंग बह वाँ पर दो बड़े इस तरह के चार्जिंग चार्जर लगे हों, 50 किलो वाट के, उसके लावा 15 किलो वाट का या उसका साथ में छोटे यसी चार्जर पूरा इंस्टाल करने के तक्रीवन तक्रीवन 50 लाग का खर्चा आ जाता है, इसलिए ये ज्यादा सेटप नहीं 50 किलो वाट का DC फार्चर को सेटप करना है, और इसको नोट ओली डिलर के अंदर उनकी रुकार्मेंट जो आम पबलिक है, वो भी इस चार्जर को इस्तमाल कर सकती है, और इस चार्जर तक्रीवन 50 मिनिट में 80% आपकी इलेक्ट्रिक वहिकल जो भी होगा उसको चार्ज करे है, और बाकी जो अधर स्टेट की जो इलेक्ट्रिक है, वहाँ भी इसको सेटप करेगा, अब थोड़ा समझ लेते हैं, बेसिक फरक क्या है, CSS और चार्डेमों में, CSS यानि की कमबाइंड चार्जिंग स्टेशन, ज्यादा तर ये इरोप और USA में इस चार्जिंग को इस्तम हो रहा है, क्योंकि एक Open International Standard है, ये जो कोनेक्टर है, जिसको DC, और ये एक तरह का DC चार्जिंग कोनेक्टर हम इसको कह सकते हैं, ज्यादतर ये BMW की I3, Kia की E-Niro, Volkswagen, E-Golf, Jaguar I-Pace, इन सब में इस तरह के कोनेक्टर को इस्तमाल किया जाता है, टेसला का अपना अलग सिस्टम है वो सुपर चार्जर है, अलग से उसका सिस्टम है बिलकुल, उस पर हम अलग से बात करेंगे, और जनली जो इसकी स्प्लाई रहती है, CSS की वो 25 किलोवार्ट से लेकर 350 किलोवार्ट तक की कपैस्टी के ये चार्जर होते हैं, और अभी तक globally हम बात करेंगर, ये रोप में, जो में पस डाटा है, जून 2020 तक का 8000 के आसपास इस तरह के CSS, DC Fast Chargers लगे हैं, अब बात करते हैं, जो की mainly Japanese auto companies, लाइक Nissan, Honda, Toyota, ये सब इस्तमाल करते हैं, और जपान में ही ज़्यादा इसका इसका इस्तमाल हो रहा है, बाकि अधर जीरोपी में काफी कम है, और इसकी जो कपै इसकी इलेक्टरिक कार्ज हैं, उसमें इसको इस्तमाल किया जाता है, अगर बात करें, टेसला सूपर चार्जर की, हिरोप, हिरोप में, USA में, ग्लोबली और भी, 250 से लेकर 350 किलो वाट पावर के ये इनका चार्जर सेटप रहता है, ग्लोबली स्टेम टेसला के पास 2900, 3900 क से ज़्यादा कुनेक्टर लगे हैं, इनका अपना ही चार्जिंग सिस्टम है सारा, इसको हम CSIS या चार्डेमो नहीं कह सकती, ये बिल्कुल सेपरेट है इन सब से, और काफी तेजी से, जहां-जहां टेसला को लाँच किया जा रहा है, वहां पर इस तरह के सूपर चार्ज हो, तो ये सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट है यहां, टेसला सूपर चार्जर का, तो ये था अचका अपडेट, आपका क्या कहना इस पर कमेंट में जुरू बताइएगा, आज के लिए तना ही धन्यवाद, वीडियो कों तक देखने के लिए, जैहिंद